और सोशल मीडिया पर डालने का फाइदा यह है कभी कभी क्या होता है ना जो अथर्टीज होती है वो सोती रहती है आप गलत चीज नहीं दिखाए यानि कि जो है वो ही दिखाओ एक की चार नहीं करने ता कि कल को आपको दिक्कत नहीं हो हुआ हम लोग हजबेंड के साथ कोई भी वाइफ या हजबेंड अपनी आप बीती सोशल मीडिया पर डाल सकता है या नहीं ओके सो फुल एक्स्प्लेनेशन के साथ बात करेंगे तो यार देखो पहला होता है एक आर्टिकल 19 क्लॉज 1 उसमें बोलता है freedom of speech and expression यानि कि आपका fundamental राइट होता है कि अगर आपका वो लगरा है बड़ा बहुत टायम लगर तो आज का टायम जो है ना सोशल मेडिया का है तो आप सोशल मेडिया पर डालके भी आपने आपको जस्टिस दिलवा सकते हुआ इसके लिए ना condition है condition है की आपके साथ जो हुआ होगा ना वही डालना आप डाल सकते हो कोई दिक्कत नह मानलों कि इसी wife के साथ कोई घटना हुई बहुत बुरी और authorities उसकी सुन नहीं रही है जैसे authorities ignore कर रही है wife है कि छोड़ते हैं भी समझोते पर ज़्यादा धिहान देते हैं लेकिन wife को चीए कि यार मेरे को justice मिले और मेरी बात दूर तक जाए लोगों तक जाए और लोग मेरे को support करें या फिर कोई NGO आए और मेरे को support करें तो wife अपना social media पर वो डाल सकती है बट उसके लिए condition यह है कि यार देको वो ना बिल्कुल perfect होना चीए यानि कि जो तुमारे साथ हुआ है वो ही होना चीए यह नहीं कि तुम एक ही चार करके बना रहे हो क्योंकि कलको अगर आप मालो गलत वो करोगे तो आपके उपर भी defail का case होने के चांसे बढ़ जाते है अब यह दो दोनों के लिए husband के लिए भी wife के लिए था ही husband के लिए भी कभी कभी क्या होता है जैसे मालो जो हुआ है वो ही डालना है एक ही चार नहीं मना नहीं कलको आपको उपर deformation हो गया तो आपको ही दिक्कत हो सकते हैं तो बिल्कुल genuine चीज़ डालें और कोई दिक्कत नहीं है आप डाल सकते हो और social media पर डालने का फाइदा यह है कभी कभी क्या होता है जो authorities होती है वो सोती रहती है अब मालो कोई खबर पहुंच गई न्यूज में चले गई तो authorities अपने आप action लेती है क्योंकि उनके उपर pressure होता है social media का लोगों को पता चल जाता भी ऐसे ऐसे हो रहा है बट आपकी जो condition है वो genuine होनी चाहिए आपकी wife आपको पीट रही है आपको husband आपका पीट रहा है बट आपके पास कोई proof नहीं है authorities को paste करने के लिए या फिर आप live आ सकते हो यानि कि जब कभी आपके साथ कोई घटना हो रही है या मतलब सब के लिए बता रहे है husband वाइफ याना सुचना wife के लिए सब के लिए कभी-कभी husband भी victim हो जाता है तो वो भी live आ सकता है कि देखो मेरी wife ऐसे करती है मेरे parents के साथ ऐसा करती है या फिर मेरे साथ ऐसे करती है मेरे बच्चों के साथ ऐसा करती है तो वो सब डाल सकते हैं और कोई दिककत निया Article 19 Clause 1 Freedom of Speech and Expression यानि कि आप अपनी अभी व्यक्ति कर सकते हो अपना जो आपके विचार है आपके साथ जो भी है वो दिखा सकते ओ आप कर सकते हो पबिश ठीक है बट यह कि आप गलत चीज नहीं दिखा है यानि कि जो है वो ही दिखाओ, एक ही चार नहीं करने ही ताकि कल को आपको दिकत नहीं हो ओके, so I hope it is clear, chill man, chill